मैं दिये फ्रेंट्स तो बहुत बच्चों का ये कमेंट था कि सर मैं 2022 में नीट अपियर करूँगा सर कब होगा 2022 नीट का एक्जाम आप से लेकर कितना टाइम मुझे मिलेगा क्या दो साल से एक्जामनेशन सेप्टमबर में जा रहा है अगले साल भी सेप्टमबर में कि जो अभी तक जो एक सुचना मिल रही है कि 2022 से गवर्मेंट पूरा कुशिस करेगी कि अपने सेशन को टाइमली किया जाए इसका मतलब ये हुआ कि सेशन टाइमली करने का मतलब है कि महीने में ही एक्जाम कंड़क्ट कराने की तयारी होगी जी हाँ क्योंकि 2020 का सेशन और सेशन को सुरू होते होते बोल सकते हैं आपके लगबग लगबग एक सेमेस्टर हम लोग बैक हो चुके हैं फिर से इस साल तो NTA के आगे की तयारी है कि almost vaccination का process भी complete होने वाला है और जो 18 year के अंडर वाले हैं उनका भी vaccination सुरू हो जाएगा तो ऐसी हालत में examination को अगले साल ज चाहिए वो मई होना चाहिए और मई target के साथ साथ आपको syllabus up to March complete करना चाहिए अगर आप मार्च तक complete करते हैं syllabus तो आपके पास revision का time मिलेगा otherwise revision का time भी आपको बहुत कम मिलेगा और साथ ही साथ जो बच्चे को लग रहा है कि मेरे को MBBS ही करना है इस साल जो मेरा मार्च से को suitable नहीं MBBS के लिए तो आप बीना समय गवाय ड्रॉप कर जाएए बीना कुछ सोचे क्योंकि अगर आप दिसंबर में जाके ड्रॉप करते हैं तो आपके पास चार महिने बचेंगे जो कि syllabus को revise करने के लिए पहुत sufficient नहीं होगा काफी time निकल चुका है दोस्त इसलिए मैं बता आपकेदार ओफर चल रहा है 10,000 का course only 1500 में पूरी chemistry, test reach के साथ, back video lecture के साथ, daily live classes के साथ तो एक बहुत golden opportunity आप लोग के लिए है इसको miss मत किचे और join कर लिजे फटापट फटापट